जी बेटा DNA असल में है क्या, अगर हम डिटेल से बात करेंगे, डिटेल लेक्चर तो हमारा ये रखा हुआ है, डिटेल लेक्चर है। अ, पहले हम ये समझ लें DNA है क्या असल में। DNA जो है असल में दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन होती है। हमने देखा था DNA और RNA दोनों क्या होता है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है, मतलब कि बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड मिलकर क्या बना रहे हैं, एक DNA को और RNA को बना रहे हैं, ठीक है। तो हमारे पास जो DNA होता है, DNA के दो चेन एक साथ होती है और ये आपस में क्या होती है, एक दूसरे के साथ उलझी हुई होती है। ये जो उलझा हुआ स्ट्रक्चर है इसको हम पढ़ते हैं हेलिक्स। क्या पढ़ते हैं, हेलिक्स। हेलिक्स का मतलब क्या होता है, जिस तरह से ये दोनों चेन है ये आपस में क्या है, स्पायरली अरेंज है। कैसी अरेंज है, स्पायरली। जिस तरह से स्क्रू होता है वैसे स्पायरली क्या अरेंज होती है दोनों चेन। दोनों में क्या होंगे, न्यूक्लियोटाइड मौजूद होंगे। तो बेटा एक चेन तो हमारी ये रही, ठीक है, जो नीचे तक गई हुई है। इस तरह से हमारे पास दूसरी चेन ये मौजूद है। तो ये दोनों ही चेन किससे बनी होंगी, न्यूक्लियोटाइड से। अभी बड़ा सा कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर नजर आ रहा होगा, लेकिन मैं आपको समझाऊंगा, बड़ा आसान लगेगा आपको, ठीक है। अगर हम सबसे पहले एक बात करते हैं कि एक चेन की बात कर लेते हैं, पहले किसकी बात करते हैं, एक चेन की। तो एक चेन को हम डिटेल से देखें अगर आप, जी बेटा एक चेन को जैसे यहाँ से स्टार्ट करते हैं, जरा यहाँ इसमें लिखा हुआ एस, एस से क्या मुराद लूंगा मैं, एक मिनट थोड़ा सा जूम कर दूं मैं इसको, जी बेटा ये एस, एस से मुराद है डीऑक्सीराइबोज शुगर, ठीक है। पेंटोज शुगर आप मैंने कहा था वो सेंटर में होती है। और फर्स्ट कार्बन में क्या लगा हुआ है यहाँ पर, अगर आपको, अ, क्योंकि हमने पहले सीक्वेंस में ना इस साइड से पढ़ा तो मैं आपको इस साइड से समझा रहा हूँ ताकि वो वाली साइड आपको मुश्किल ना लगे। हमने देखा था फर्स्ट कार्बन में क्या लगा हुआ था, एक नाइट्रोजनस बेस, ए से मुराद adenine, टी से मुराद थायमीन, जी से मुराद ग्वानिन, सी से मुराद साइटोसिन। तो adenine, थायमीन, ग्वानिन, साइटोसिन, यही अरेंजमेंट है, ठीक है। हमने देखा था कि, अ, सेंटर में राइबोज शुगर थी, डीऑक्सी राइबोज शुगर थी, डीऑक्सी राइबोज शुगर के साथ पहले कार्बन में क्या लगा हुआ था, एक नाइट्रोजनस बेस। यहाँ पर हमने क्या लगाया, नाइट्रोजनस बेस adenine लगाया है। यही शुगर के यहाँ पर क्या पांचवें कार्बन पे क्या लगाया हमने, फॉस्फेट लगाया हुआ है, ठीक है। तो ये पूरा क्या हो गया, न्यूक्लियोटाइड हो गया। इस तरह से ये एक और पूरा न्यूक्लियोटाइड हो गया, सारे के सारे हो गए क्या, न्यूक्लियोटाइड। पूरी की पूरी चेन क्या हो गई, न्यूक्लियोटाइड की पूरी एक चेन हो गई। इस तरीके से यहाँ पर भी पूरी न्यूक्लियोटाइड की क्या एक चेन मौजूद है। ये शुगर डीऑक्सीराइबोज शुगर, यहाँ पर फॉस्फोरस यानी कि फॉस्फेट, उसके साथ क्या लगा हुआ है, एक, अ, नाइट्रोजनस बेस लगा हुआ है। अगेन ये भी मेरा क्या बन गया, न्यूक्लियोटाइड बन गया। तो ये पूरी चेन किससे बनी है, न्यूक्लियोटाइड से। तो ये दो चेन है बेटा किसकी, अ, न्यूक्लियोटाइड की। तो हम कह सकते हैं DNA consist of two polynucleotide chains, DNA consist of two polynucleotide chains. तो ये वाली बात याद रखनी है कि DNA consist of two polynucleotide chain पहले चीज। और ये कैसे अरेंज होती है, हेलिकली अरेंज होती है, हेलिक्स बनाकर अरेंज होती है, स्पायरली एक दूसरे पर अरेंज होती है, ठीक है। इसको फर्दर किसने बताया, watson and crick model ने बताया, जो पेपर में बेटा लॉन्ग सवाल में आता है, इसके अंदर फर्स्ट ईयर में भी और सेकंड ईयर दोनों के अंदर क्या आता है, लॉन्ग सवाल में आता है। तो दो साइंटिस्ट जिन्होंने इसको एक्सप्लेन किया है बस ये डिटेल से। अब दोनों साइंटिस्ट का नाम हमारा क्या लिखा हुआ है, Watson and Crick model of DNA लिखा हुआ है, ठीक है भाई। तो डिटेल से पढ़ेंगे Watson and Crick model of DNA को। बेटा इसमें पहला लफ्ज जो लिखा हुआ क्या लिखा हुआ है, upright. पहला लफ्ज क्या लिखा हुआ है इसमें, upright. Upright का मतलब क्या होता है बेटा, मैं आपको छोटा सा मिसाल दूं यहाँ पर। तो बेटा जिस तरह से DNA की दो चेन थी ना, एक स्ट्रेट ये वाली बना लेते हैं, ये मैं स्ट्रेट इसलिए बना रहा हूँ ताकि समझ आ जाए आपको। इन्होंने कहा था watson crick model में कि DNA कैसा होता है, लेडर की तरह होता है, जैसे सीढ़ी होती है ना, ऐसे सीढ़ी की तरह होता है DNA. ये बताया था watson crick ने कि DNA is just like a ladder, सीढ़ी की तरह है। सीढ़ी में क्या होता है, दो पार्ट होते हैं जो स्ट्रेट होते हैं। ये स्ट्रेट पार्ट को आप क्या नाम देते हो, upright का नाम देते हो। क्या नाम देते हो, upright. आपने मान ये लेना है कि ये जो दो स्ट्रेट पार्ट असल में दो न्यूक्लियोटाइड की चेन है, असल में तो ये ऐसे ऐसे होते हैं, ठीक है, दोनों आपस में एक दूसरे पर उलझे हुए होते हैं। मैं स्ट्रेट करके समझा रहा हूँ ताकि समझ आ जाए। तो ये जो स्ट्रेट ये नज़र आ रही है पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन्स है, और ये upright किससे बने हुए बेटा, लिखा हुआ है डीऑक्सीराइबो शुगर से और फॉस्फेट से बने हुए। किससे बने हुए? डीऑक्सीराइबो शुगर एंड फॉस्फेट से बने हुए। यहाँ पर देखें, अगर हम गौर से देखें तो ये अगर ये एक चेन को आप देखें, ये भी क्या upright, और दूसरे वाले को आप देखें ये भी क्या हमारे पास upright है, ठीक है, ठीक है। Upright बना हुआ किससे? डीऑक्सीराइबो शुगर और फॉस्फेट से, डीऑक्सीराइबो शुगर और फॉस्फेट से। तो ये जो लाइन असल में बनी हुई है, ये लाइन किससे बनाई गई है? सो डीऑक्सीराइबो शुगर एंड फॉस्फेट से बनाई गई है, ठीक है, ये बात याद रखनी है। नेक्स्ट पार्ट हम क्या देखेंगे, rungs. अब rungs किसे कहते हैं बेटा? सीढ़ी के दरमियान में इस पर आप पाँव रखकर चढ़ते हैं, वो दरमियान वाली चीज़ को आप क्या पढ़ते हैं? rungs पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? rungs. जो लफ्जी मायने नहीं, ये रग्स नहीं है, rungs है, ठीक है, ये एन भी आएगा सेंटर में। rungs लफ्ज़ है, rungs क्या है असल में? जो सेंटर वाला पार्ट होता है सीढ़ी का, उसे क्या पढ़ते हैं? rungs पढ़ते हैं। अभी जो सेंटर वाला पार्ट है असल में किससे बनाया हुआ है? पेयर्ड नाइट्रोजनस बेस से बनाया हुआ है। किसने बनाया हुआ है? पेयर्ड नाइट्रोजनस बेस में बनाया हुआ है। अब इस डायग्राम में देखते हैं, समझते हैं डिटेल से। अगर आप देखें सेंटर वाला पार्ट, जो सेंटर वाला पार्ट है यहाँ पर किससे बनाया हुआ है? पेयर्ड नाइट्रोजनस बेस ने। ये भी नाइट्रोजनस बेस है, ये भी नाइट्रोजनस बेस है, आपस में क्या हुआ है? पेयर बनाया हुआ है इन लोगों ने। तो इस पेयरिंग की वजह से सेंटर में एक लाइन बन रही है। तो सेंटर वाली लाइन जो बन रही है किसकी वजह से बन रही है? पेयर्ड नाइट्रोजनस बेस की वजह से बन रही है। तो मैं कह सकता हूँ कि जो upright बना हुआ है वो किससे बना हुआ है? डीऑक्सीराइबो शुगर से और फॉस्फेट से बना हुआ है। जबकि जो rungs बने हुए हैं सेंटर वाले पार्ट्स, वो किससे बने हुए हैं? adenine और थायमीन, ग्वानिन और साइटोसिन, यानी कि न्यूक्लियो नाइट्रोजनस बेस से बने हुए हैं, पेयर्ड नाइट्रोजनस बेस से। यहाँ तक बात क्लियर है। अगली बात क्या करा बेटा, पेयरिंग। पेयरिंग का मतलब समझा देता हूँ बेटा। इन लोगों ने watson crick model ने क्या देखा, जब कभी भी देख रहे थे DNA के अंदर जहाँ जहाँ adenine था उसके सामने हमेशा थायमीन मिल रहा था, जहाँ जहाँ ग्वानिन था उसके सामने हमेशा साइटोसिन मिल रहा था। इस तरह से बेटा जहाँ जहाँ थायमीन था, मतलब adenine और थायमीन हमेशा उन्होंने देखा कि हमेशा क्या जुड़ रहे थे, adenine और थायमीन एक साथ जुड़ रहे थे, ग्वानिन और साइटोसिन जुड़ रहे थे। कभी भी ऐसा नहीं देखा कि adenine साइटोसिन से मिल गया हो, थायमीन ग्वानिन से मिल गया हो, कभी ऐसा नहीं देखा। उन्होंने क्या देखा, पूरे DNA के अंदर adenine हमेशा थायमीन से मिल रहा है, ग्वानिन हमेशा साइटोसिन से मिल रहा है। इस तरह से यहाँ थायमीन था तो उसके साथ क्या मिला, adenine मिला। यहाँ साइटोसिन के सामने क्या मिला, ग्वानिन मिला। यहाँ साइटोसिन के साथ क्या मिला, ग्वानिन मिला। adenine ने तो थायमीन। इसका मतलब जोड़ी किस तरह से, adenine हमेशा मिलेगा थायमीन के साथ, थायमीन हमेशा मिलेगा adenine के साथ, ग्वानिन हमेशा मिलेगा साइटोसिन के साथ, साइटोसिन हमेशा मिलेगा किसके साथ, ग्वानिन के साथ। तो ये पेयरिंग थी इन लोगों की। यही लिखा हुआ बेटा, adenine are always paired with thymine and guanine always paired with cytosine, ठीक है, ये अरेंजमेंट थी। नेक्स्ट हमारे पास पार्ट क्या है, हाइड्रोजन बॉन्ड। क्या है बेटा, हाइड्रोजन बॉन्ड। अब हाइड्रोजन बॉन्ड से क्या मुराद है ये समझ लेते हैं जी। बेटा आप देखें adenine और ग्वानिन के अंदर क्या देखें आप, adenine और ग्वानिन के, सॉरी adenine और थायमीन के अंदर, adenine और थायमीन के अंदर दो हाइड्रोजन बॉन्ड मौजूद होते हैं, ग्वानिन और साइटोसिन के दरमियान तीन हाइड्रोजन बॉन्ड मौजूद होते हैं। फिर से बेटा थायमीन और adenine आ गए तो कितने बॉन्ड है, दो हाइड्रोजन बॉन्ड मौजूद है। फिर ये साइटोसिन और ग्वानिन आ गए तो कितने हैं, तीन हाइड्रोजन बॉन्ड मौजूद है। फिर ये साइटोसिन और ग्वानिन है तो कितने होंगे, तीन। जहाँ जहाँ साइटोसिन और ग्वानिन होगा वहाँ तीन हाइड्रोजन बॉन्ड होंगे, जहाँ adenine और थायमीन होंगे वहाँ दो हाइड्रोजन बॉन्ड होंगे, ठीक है।
नेक्स्ट पार्ट क्या लिखा हुआ है बेटा, साइजिंग। साइजिंग बता देता हूँ मैं आपको। ये पूरा का पूरा बेटा ये एक टर्न कहलाता है, मतलब जिस पॉइंट से ये शुरू हुआ और जहाँ पर ये दोनों चेन आपस में जाके क्या हो गई, मिल गई। ये वो वाला पॉइंट है ना जहाँ पर दोनों चेन आपस में क्या आके मिल गई ना, तो जहाँ पर दोनों चेन आपस में आके मिल जाते हैं इसे पढ़ते हैं वन टर्न। क्या पढ़ते हैं, पूरा एक टर्न है। क्या ये पूरा एक टर्न। तो इस एक टर्न का जो साइज है, लंबाई की बात कर रहा हूँ मैं, इसी बात कर रहा हूँ, पूरी के पूरे एक टर्न की लंबाई की बात कर रहा हूँ। तो लंबाई कितना है बेटा, 34 एंगस्ट्रॉम। कितना है, 34 एंगस्ट्रॉम। अभी जो 34 एंगस्ट्रॉम है, एंगस्ट्रॉम का मतलब क्या होता है, जो लफ्जी मायने है एंगस्ट्रॉम। एंगस्ट्रॉम का मतलब होता है बेटा ये यूनिट है लेंथ का। किसका यूनिट है, यूनिट ऑफ लेंथ होता है। और इस एंगस्ट्रॉम की जो वैल्यू होती है वो किसके बराबर होती है, एंगस्ट्रॉम की जो वैल्यू होती है वो बराबर होती है 10 एक्सपोनेंट माइनस 10 मीटर के, ठीक है, एक्सपोनेंट माइनस 10 मीटर के बराबर होती है। तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, इधर देखें thirty four, 34 exponent minus 10 metre भी लिख सकता हूँ, क्योंकि एंगस्ट्रॉम का मतलब होता है एक्सपोनेंट 10 मीटर्स, ठीक है। तो जो लेंथ है बेटा एक टर्न की, length of the one turn, length of one turn is about 34 angstrom. तो कितनी है, अबाउट 34 एंगस्ट्रॉम है, ठीक है। अगर हम बात करें किसकी, चौड़ाई की, तो ये जो चौड़ाई है इसकी पूरे एक टर्न की, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो चौड़ाई मौजूद है उस चौड़ाई कितनी है इस एक टर्न की, तो ये बेटा 20 एंगस्ट्रॉम। कितनी है बेटा, 20 एंगस्ट्रॉम। तो बेटा इधर देखें जो लिखी मैंने, width of the one turn is about 20 angstrom. बेटा पेपर में एमसीक्यूज आएगा कि दोनों चेन के दरमियान गैप कितना होता है, इस तरह से एमसीक्यूज आता है। क्या एमसीक्यूज आता है, दोनों चेन्स के दरमियान, ये दो चेन है ना, इनके दरमियान गैप मैक्सिमम कितना है। गैप का मतलब वही विड्थ पूछ ली ना, क्या पूछ ली उसने, विड्थ यानी कि चौड़ाई पूछ ली। तो गैप भी अगर आपसे पूछे गैप करके पूछे या फिर विड्थ करके पूछे, जवाब आपने लगाना है 20 एंगस्ट्रॉम। चौड़ाई की बात हो रही हो तो 20 एंगस्ट्रॉम, लंबाई की बात हो रही हो तो 34 एंगस्ट्रॉम। बेटा देख कर एमसीक्यूज लगाइएगा ये वाला कि समटाइम वो कहता है दोनों चेन आपस में क्या है, सेपरेटेड हैं, कितने, अ, जो मीटर सेपरेटेड है, तो आप बताएंगे 20 एंगस्ट्रॉम क्या है, ये आपस में एक दूसरे के सेपरेटेड होते हैं चौड़ाई के हिसाब से। लंबाई कितनी होती है इनकी एक टर्न की, 34 एंगस्ट्रॉम, ठीक है। बेटा जो एक टर्न होता है इसमें 10 न्यूक्लियोटाइड आते हैं। कितने न्यूक्लियोटाइड आते हैं, 10। तो वैसे तो मैंने यहाँ पर पूरे नहीं करें, फिर भी मैं गिन लेता हूँ, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ये ज़्यादा बन गए, लेकिन याद रखना है कि एक पूरे टर्न के अंदर कितने न्यूक्लियोटाइड आते हैं, 10 न्यूक्लियोटाइड आते हैं। कितने न्यूक्लियोटाइड आते हैं, 10 न्यूक्लियोटाइड आते हैं, ठीक है। तो ये लिखा हुआ बेटा हमारे पास साइजिंग के अंदर, इधर देखें लेंथ लिखी हुई है, कितनी लिखी हुई है लेंथ, 34 एंगस्ट्रॉम, और विड्थ कितनी लिखी हुई है, 20 एंगस्ट्रॉम, ठीक है। पोजीशन बता देते हैं बेटा, अब इसकी पोजीशन क्या है मैं आपको थोड़ी सी वो बता दूं डिटेल से, पोजीशन किस तरह से हम बनाते हैं। देखें पूरी की पूरी पोजीशन के ऊपर काम करते हैं अभी। तो बेटा अब हमने जो समझना है वो पोजीशन को समझना है। पोजीशन का मतलब क्या होता है, DNA की जो एक चेन होती है वो एक चेन मूव करती है from 5 prime to 3 prime direction, और दूसरी जो मूव करती है वो करती है 3, अ, प्राइम टू 5 प्राइम पोजीशन। अब 5 प्राइम टू 3 प्राइम का मतलब क्या होता है और 3 प्राइम टू 5 प्राइम का मतलब क्या होता है वो डिटेल से पढ़ते हैं, ठीक है।
पूरा का पूरा लेक्चर यहाँ पर मौजूद है जी। बेटा फाइव प्राइम मतलब कि आपको नज़र आ रहा होगा एक सेंटर में क्या है, आ, शुगर है, पांच कार्बन वाली शुगर है, एक कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा कार्बन, चौथा कार्बन, पांचवा कार्बन और उसके साथ फॉस्फेट लगा हुआ है, ठीक है। पहले कार्बन के साथ क्या लगा हुआ है, नाइट्रोजनस बेस लगा हुआ है, और पांचवें कार्बन के साथ फॉस्फेट लगा हुआ है, ठीक है। अब आप देखें तो पांचवा एंड इसका ऊपर नज़र आ रहा होगा, मतलब कि फाइव कार्बन नज़र आ रहा है इसका, ठीक है। ये पहला एक न्यूक्लियोटाइड है, ये दूसरे न्यूक्लियोटाइड के साथ क्या करेगा, जुड़ेगा। ये दूसरा न्यूक्लियोटाइड है हमारा, इसका पहला कार्बन, पहले तो ये आपका क्या है, डीऑक्सीराइबो शुगर, ये डीऑक्सीराइबो शुगर के पहले कार्बन पर नाइट्रोजनस बेस लगेगा, दूसरा कार्बन, तीसरा कार्बन, चौथा कार्बन, पांचवा कार्बन के साथ क्या लगेगा, फॉस्फेट लगेगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या मौजूद है, ये दूसरा न्यूक्लियोटाइड मौजूद है। अभी जो दूसरा न्यूक्लियोटाइड है इसका जो पांचवा कार्बन है ये है ना वो, और उसका जो तीसरा कार्बन है ये आपस में क्या बनाते हैं, बॉन्ड बनाते हैं। क्या बनाते हैं, बॉन्ड, जिस बॉन्ड की वजह से आपस में जुड़ जाते हैं और ये पूरे जुड़ते हुए पूरी क्या बनती है, एक चेन बन जाती है, जिसे हम कहते हैं पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन कह देते हैं, ठीक है। तो याद रखना पहले, पहले न्यूक्लियोटाइड का तीसरा कार्बन और दूसरे न्यूक्लियोटाइड का पांचवा कार्बन आपस में क्या मिलके बनाते हैं, बॉन्ड बनाते हैं। और जो बॉन्ड बनाते हैं इस बॉन्ड का नाम क्या होता है, इस बॉन्ड का नाम होता है फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। क्या होता है, फॉस्फो डाई ईस्टर बॉन्ड कहते हैं, ठीक है। अब फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड पे बहुत बड़ा सा लेक्चर है मेरा ना, डिटेल से कि फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनता कैसे है। फिलहाल क्या याद रखना आपने कि पहले, पहले न्यूक्लियोटाइड का तीसरा कार्बन, दूसरे न्यूक्लियोटाइड का पांचवा कार्बन आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, बॉन्ड बनाते हैं। इस बॉन्ड का नाम क्या होता है, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। तो मैं कह सकता हूँ कि बेटा पहले वाले कार, पहले वाले न्यूक्लियोटाइड का पांचवा कार्बन क्या फ्री है, जबकि तीसरा कार्बन क्या बनाने में पार्टिसिपेट ले रहा है, बॉन्ड बनाने में पार्टिसिपेट ले रहा है। दूसरे न्यूक्लियोटाइड का पांचवा कार्बन क्या है बेटा, बॉन्ड बनाने में हिस्सा ले रहा है। इस तरह से बेटा दूसरे न्यूक्लियोटाइड का तीसरा कार्बन क्या करेगा, दूसरा न्यूक्लियोटाइड है ये, इसका तीसरा कार्बन क्या करेगा, इसके पांचवें के साथ क्या बनाएगा, बॉन्ड बनाएगा। इसे करते करते पूरी क्या बनेगी, एक चेन बनेगा। जो चेन बनेगी उस चेन के जो आखिरी वाला न्यूक्लियोटाइड होगा उसका तीसरा वाला, अ, पार्ट क्या होगा, फ्री होगा, तीसरा कार्बन क्या होगा, फ्री होगा। जिस तरह से पहला कार, पहले न्यूक्लियोटाइड का पांचवा कार्बन क्या फ्री चल रहा है, उसने बॉन्ड नहीं बनाया हुआ अभी, वो सबसे पहली, पहला न्यूक्लियोटाइड है। तो सबसे इस पूरी चेन का जो सबसे आखिरी वाला न्यूक्लियोटाइड होगा उसका जो तीसरा कार्बन होगा वो फ्री होगा। तो मैं कह सकता हूँ जो पहली चेन है वो कहाँ से कहाँ मूव कर रही है, फ्रॉम अप टू डाउनवर्ड, कैसे, फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम, यानी कि पांचवा कार्बन से शुरू हो रही है और तीसरा कार्बन में क्या हो रही है, खत्म हो रही है। तो ये जो अरेंजमेंट है क्या कहलाएगी, फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम। जो DNA के अंदर दूसरी वाली चेन होगी, अपोजिट वाली चेन, वो उल्टी लगी हुई होगी। कैसी लगी हुई होगी, उल्टी। उल्टी का मतलब ये कि जहां ये चेन खत्म होगी वहां से ये वाली चेन क्या होगी, शुरू होगी। तो आप कह सकते हैं कि जहां जो दूसरी चेन उसकी स्टार्ट कहाँ से, अ, फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम इस तरह से होगी। जैसे इसकी डायरेक्शन क्या थी, फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम ऐसे थी, यानी कि डाउनवर्ड। तो दूसरी वाली चेन की डायरेक्शन क्या होगी, फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम, लेकिन डायरेक्शन क्या होगी, अपवर्ड, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछे कि दोनों चेनों के अंदर क्या फ़र्क आता है, तो फ़र्क क्या बताएंगे, पहली चेन में फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम होता है और दूसरी चेन के अंदर थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम होता है, क्योंकि वो उल्टी लगी हुई होती है। कैसी लगी हुई होती है, उल्टी। पहली चेन कैसी होती है, फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम, दूसरी चेन क्या होती है, थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम, क्योंकि ये उल्टी लगी हुई होती है, ठीक है। तो बेटा यही हमने पढ़ा था। नेक्स्ट टाइम जी क्या है भाई? पोजीशन, पोजीशन में पहली चेन कैसे लगी है? 5 प्राइम टू 3 प्राइम, और दूसरी वाली कैसी लगी हुई है? फ्रॉम 3 प्राइम टू 5 प्राइम लगी हुई है, ठीक है। ये बात हमने डिस्कस कर ली है कि जो न्यूक्लियोटाइड है, नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स है वो ईच टर्न के अंदर कितने होते हैं? 10 पेयर मौजूद है, 10 बेस पेयर, यानी कि आप कह सकते हैं 10 न्यूक्लियोटाइड मौजूद होते हैं किसके अंदर? एक किस टर्न के अंदर, ठीक है। ये तो हमारा DNA और का स्ट्रक्चर जो कि लॉन्ग सवाल में पेपर में आएगा इंशाल्लाह। आप अगर भी फिर भी कोई क्वेरी लगी तो आप कमेंट में बता दीजिएगा, मैं उसे भी सॉल्व करने की कोशिश करूँगा, ठीक है।